Farah Khan को तो जानते ही होंगे आप, कोरियोग्राफर हैं, फिल्म डायरेक्टर भी हैं और रियलिटी शो झलक दिखलाजा में आजकल बतौर जज भी दिख रही हैं। हाल ही में फराह खान ने साउथ इंडस्ट्री और Bollywood को लेकर अब बड़ी बात कह दी। एक तरफ जहां फराह खान ने साउथ इंडस्ट्री की जमकर तारीफ की, तो वहीं Bollywood के बारे में एक चौंकाने वाली बात कह डाली। फराह खान ने क्या कहा इस वीडियो में आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले फराह का एक छोटा सा इंट्रो दे देते हैं उन लोगों के लिए जो फराह खान को नहीं जानते। दरअसल फराह खान ने उन्नीस सौ बयानवे में कोरियोग्राफर के तौर पर अपनी पहली फिल्म की थी। ये फिल्म आमिर खान की थी जिसका नाम था जो जीता वही सिकंदर। ये एक बेहतरीन फिल्म थी। इस फिल्म का बहुत ही शानदार गाना था पहला नशा और उसकी बहुत ही खूबसूरत कोरियोग्राफी की गई थी और ये कोरियोग्राफी फराह खान ने ही की थी और इस गाने की खूब चर्चा हुई। इस कोरियोग्राफी की भी खूब तारीफ की गई। इसके बाद एक कोरियोग्राफर के रूप में फराह खान ने Bollywood की कई फिल्मों में सितारों को अपने इशारे पर नचाया। न सिर्फ Bollywood बल्कि south film industry में भी फराह खान ने खूब काम किया। Maniratnam, Priyadarshan और nagarjun जैसे एक से एक बड़े डायरेक्टर्स और एक्टर्स के साथ काम किया। यही नहीं, शाहरुख खान की मैं हूं ना और ओम शांति ओम जैसी सुपर डुपर हिट फिल्में भी फराह खान ने ही डायरेक्ट की हैं। अब इतना काम किया है तो दोनों फिल्म इंडस्ट्री को अच्छे से जानती हैं फराह खान। शायद यही वजह है कि फराह ने हाल ही में कॉमेडियन भारती सिंह के पॉडकास्ट में Bollywood और south film industry के बारे में अपनी बेबाक राय रखी। फराह बताती हैं कि विरासत फिल्म में उन्होंने साउथ डायरेक्टर Priyadarshan के साथ काम किया था, जहां उन्होंने ये अनुभव किया कि वो बहुत तेजी से काम करते हैं। वो मतलब साउथ फिल्म इंडस्ट्री के लोग बहुत तेजी से काम करते हैं, वो टाइम वेस्ट नहीं करते, वो जल्दी से फ्रेम बनाते हैं और उनके एक्टर्स भी पंक्चुअल हैं। शूट के लिए सुबह पांच बजे भी आने को तैयार रहते हैं। फराह कहती हैं कि साउथ डायरेक्टर और एक्टर्स के साथ काम करके, यानी साउथ इंडस्ट्री में काम करके उन्होंने डिसिप्लिन यानी अनुशासन सीखा, चीजों को कैसे मैनेज किया जाता है यानी ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स भी फराह को साउथ इंडस्ट्री से ही सीखने को मिली। फराह बताती हैं कि दिल से में Maniratnam जैसे गजब के निर्देशक के साथ उन्हें काम करने का मौका मिला। इस फिल्म का चलती ट्रेन पर शाहरुख खान और मलाइका अरोड़ा पर फिल्माया गया छैया छैया गाना भयंकर हिट रहा था। इस गाने की कोरियोग्राफी फराह खान ने ही की थी। इसके लिए फराह खान को बेस्ट कोरियोग्राफी का फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। इसके अलावा फराह ने Maniratnam की इरुवर और अलई पऊथे नाम की फिल्मों में भी कोरियोग्राफी की थी। अब बताते हैं कि फराह खान ने Bollywood और साउथ इंडस्ट्री को कंपेयर करते हुए क्या कहा। फराह खान ने ऐसा क्या कहा जिसे सुनकर हम आपके चौंकने का दावा कर रहे हैं। फराह कहती है कि साउथ फिल्म इंडस्ट्री के लोगों का लॉजिक और काम करने का तरीका Bollywood से एकदम जुदा है। हमारे यहाँ यानी Bollywood में सब कुछ बहुत धीरे धीरे इत्मीनान से होता है, जबकि वहां ऐसे काम होता है जैसे आर्मी किसी काम को अंजाम देती है। फराह खान का ये छोटा लेकिन चौंकाने वाला कमेंट बताता है कि Bollywood और साउथ इंडस्ट्री में बेसिक फर्क क्या है, साउथ सिनेमा दर्शकों के दिलों पर क्यों राज करता है और क्यों अब हिंदी बेल्ट के दर्शक भी साउथ के फैन हो चले हैं। तो दोस्तों, इस मुद्दे पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई नई वीडियो मिस ना हो इसके लिए बेल आइकन भी दबा दें।